हाय लियो, कैसे हो आप सभी? I hope कि आप सब अच्छा कर रहे होंगे। आप सभी को ढेर सारा प्यार और ढेर सारी ब्लेसिंग्स। तो यस लियो, मैं हाजिर हूँ आपके सामने आपकी दिसंबर मंथ की मंथली Tarot reading लेकर। और ये रीडिंग को आप अपने सन साइन या फिर मून साइन के बेस पर देख सकते हैं। दोनों साइंस के लिए एप्लीकेबल है। तो जो भी साइन आप अमूमन फॉलो करते हैं सन में से या मून में से, आप उसको ध्यान में रखकर इस रीडिंग को देख सकते हैं। ओके लियो, अगर आप मेरे साथ पर्सनल सेशन बुक करना चाहते हैं तब आप मेरी वेबसाइट पर जा सकते हैं W W W dot Shunya creates dot com. Video की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी वेबसाइट का लिंक भी और मेरे Instagram Page का लिंक भी आपको मिल जाएगा, तो आप उसे देख लीजिएगा। दूसरी बात लियो, अगर आप मुझे ज्वाइन करना चाहें, मेरे चैनल की मेंबरशिप लेना चाहें, तब भी आपका स्वागत है। मेरे अगर आप चैनल की मेंबरशिप लेते हैं तो आपको हर महीने दो Educational Videos मिलती हैं। ये Educational Videos बहुत डिटेल में होती हैं और स्पिरिचुअल सब्जेक्ट, अ, सब्जेक्ट्स के बारे में होती हैं। फियर के, अ, बारे में थी लास्ट की वीडियो कि ये जो फियर है अपनों को खोने का, खास करके अपने माता-पिता को खोने का ये जो डर है, इसका हमारे ऊपर, you know, हमारी कॉन्शियसनेस के ऊपर कैसे प्रभाव होता है और इसका रूट कॉज क्या है, इसके सल्यूशंस क्या हैं, इसको ठीक कैसे करना है ताकि ब्लड लाइन में इसके इश्यूज ना आए। ये सब चीज़ों को मैंने बहुत डिटेल में अभी लास्ट की वीडियो में ही डिस्कस किया है। तो ऑलरेडी 9 वीडियोस अपलोडेड हैं, 10th video भी कुछ दिनों में आने वाली है और वो गिल्ट ट्रैप के बारे में होगी कि गिल्ट ट्रैप क्या है और गिल्ट ट्रैप से बाहर कैसे निकलना है अगर आप उसमें फंस जाओ, हम उसको डिस्कस करेंगे। तो यस, मेरे ज्वाइन बटन का जो लिंक है मैं वो भी छोड़ दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। बस आपको उस लिंक को क्लिक करना है और इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करना है, तब आप फिर मेरे चैनल की जो मेंबरशिप है उसे ले पाएंगे। ओके, मुझे बहुत अच्छा लगेगा आपके साथ you know, अ, काम करके पर्सनल लेवल पर। तो लियो, 3 कार्ड्स आपके सामने हैं, 3 डिफरेंट ऑरेकल डेक है ना, उनमें से 3 कार्ड हमने यहाँ पर लिए हैं। तो इनको डिस्कस करते हैं, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा यहाँ पर एक स्पिरिचुअल वाइब ऐड करते हैं। स्पिरिचुअल रीडिंग है तो क्यों ना स्पिरिचुअल वाइब ऐड की जाए, राइट? तो चलो लियो, थैंक यू।
हम्म। एक बात नोटिस की मैंने इस सिंगिंग बॉल को जब मैं बजा रही थी, मैंने बाकी भी रीडिंग सभी रिकॉर्ड की हैं आपसे पहले कुछ साइंस की, और मैं बहुत माइंडफुल थी बाकियों की रीडिंग में इसे यूज़ करते वक्त, क्योंकि मुझे पता है कि जब इसे आप इस तरीके से you know बजाते हो पहली दफ़ा में तो बहुत लाउड साउंड आता है। तो मैं थोड़ी माइंडफुल थी क्योंकि कभी-कभी लोगों ने हेडफोन लगाए हुए होते हैं, कभी वैसे ही ऊंची आवाज़ होती है फ़ोन की, राइट। तो मैं ध्यान रख रही थी कि यार किसी के कानों में ना लगे, बट आपकी रीडिंग में पता होने के बावजूद भी जैसे मेरे हाथों से वो ज़ोर से लगा। ओके, मैं आपको सिर्फ एनर्जी बताने की कोशिश कर रही हूँ जो मैंने इसको बजाते वक्त महसूस की। आपके लिए भी मेरे माइंड में यही मतलब विचार चल रहा था कि हाँ मुझे थोड़ा ध्यान से बजाना है ताकि एकदम से लगे ना मेरे दर्शकों को। इस चीज़ की मुझे जैसे एक, एक ऐसा अ, जैसे मेरे हाथों में, हाथों ने जैसे जानबूझ के किया हो, जैसे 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 वो लाउड साउंड की ज़रूरत थी जैसे आपकी, अ, आपके रीडिंग में। तो इसको सुनते वक्त अगर आप थोड़े ट्रिगर हो गए या आपको एकदम से एक, आपका एक बहुत ऐसे रिएक्शन आया कि नाज इतना ज़ोर से क्यों बजा रही है, आई थिंक ये, ये रिएक्शंस का ही मैसेज है यहाँ पर। ओके, ये रिएक्शंस का ही मैसेज है। मैं कार्ड्स बता दूं आपको पहले। पहला कार्ड आपके लिए आया इंटरैक्ट एंड रिलेट का, कम्युनिटी फैमिली ट्रेडिशंस। दूसरा कार्ड है टैबी कैट, आप ही की ऊर्जा आ गई है यहाँ पर एनिमल स्पिरिट में, यू आर वर्दी। यहाँ एक बड़ी कैट स्पिरिट है और एक छोटी कैट स्पिरिट है, इसको डिस्कस करते हैं। और तीसरा कार्ड जो आपके लिए आया वो है नंबर 24 का न्यू चैप्टर। और आप ये हिसाब लगाइए लियो कि हम रीडिंग कर रहे हैं दिसंबर मंथ की, आखिरी महीना 2023 का, उसके बाद 2024 स्टार्ट हो जाएगा। नए साल को हम नए चैप्टर के रूप में ही देखते हैं, राइट। तो आपके लिए तो लिटरली नया चैप्टर, मतलब ये इशारा दे रही है ये रीडिंग आपको कि 2024 आपके लिए दरअसल एक बिल्कुल नया चैप्टर है, नए एक्सपीरियंसेस, नए एडवेंचर्स आपका इसमें इंतज़ार कर रहे हैं। और मैं यहाँ पर एक चैनल्ड मैसेज आपको देना चाहूँगी और ये कुछ ही लोगों के साथ रेजोनेट होगा। और वो मैसेज ये है कि अगर आप में से कुछ लोग शिव भक्त हैं और आप बाबा बर्फानी की यात्रा करना चाहते हैं, अमरनाथ यात्रा करना चाहते हैं, तो 2024 में आपको ये यात्रा करने का सौभाग्य प्राप्त होगा, आपको ये सौभाग्य मिलेगा। क्योंकि मैंने जैसे ही इस कार्ड को देखा था, कैमरे को ऑन करने से पहले ये कार्ड्स निकाले थे मैंने, बाकी कार्ड्स मैं आपके सामने निकालूंगी। मैंने जैसे ही इस कार्ड को देखा था तो मुझे अमरनाथ में जो शिवलिंग बनता है बर्फ से, मुझे एग्जैक्टली मतलब एकदम से आंखों के सामने वही आया था। तो कुछ लोगों का यहाँ पर 2024 में कोई बहुत बड़ा सपना है किसी तीर्थ यात्रा को करने का, वो सफल होगा। स्पेसिफिकली ये अगर शिव जी के भक्त हैं आप तो आपके लिए मैसेज है, ओके। तो ये तो कार्ड बता रहा है आपके 2024 की कहानी। 2024 में आप किसी हाइट को भी छुएंगे, मतलब किसी लेवल तक आप ज़रूर पहुंचेंगे, जिस लेवल पर पहुंचकर आप दिखोगे बहुत, ओके। रिकग्निशन है यहाँ पर। और ये जैसे एक किस्म की क्लीन स्लेट की भी बात करता है, जैसे जैसे ना एक होता है ना कि एकदम से जैसे लाइफ साफ सी हो जाए, जैसे क्लीन सी हो जाए, जैसे शुद्धता सी आ जाए लाइफ में, ओके। तो ये कार्ड तो मुझे बस 2024 की कहानी बताता है। ये जो दो कार्ड हैं, दो कार्ड्स, मैं इसकी यहाँ पर डिस्कशन करना चाहूँगी दिसंबर मंथ को लेके। लियो, आपके लिए मैसेज ये है कि आप जब लाइफ में कुछ बड़ा कर रहे होते हो आप तब भी वर्दी हो। आप जब लाइफ में कुछ बड़ा नहीं करते हुए कुछ छोटा काम कर रहे होते हो आप तब भी वर्दी हो। ये जो मैसेज है ये इसलिए आपके लिए समझना या इसको अपने दिमाग में उतारना ज़रूरी है क्योंकि 2023 का ये जो आखिरी महीना है दिसंबर, इसमें आप किस तरीके से लोगों के साथ कनेक्ट करके हार्मनी को क्रिएट करोगे, ये इसी एक बात पर निर्भर करता है। अगर लियो साइन के लोगों को अक्सर ये लगने लगे कि क्योंकि वो लाइफ में कुछ बड़ा नहीं कर रहे, विच मीन्स कि वो वर्दी नहीं है। स्पिरिट बेसिकली आपके इस बिलीफ सिस्टम को चैलेंज कर रही है। स्पिरिट आपको कह रहे हैं कि जब आप कुछ बड़ा कर रहे होते हो आप तब भी शेर हो, और जब आप कुछ बड़ा नहीं भी कर रहे आप तब भी शेर ही हो, आप तब भी लियो ही हो। लेकिन कुछ लियो साइन के लोग, हो सकता है कि ये जो बिलीफ सिस्टम है आपका, पिछले कुछ 3-4 महीनों में या नवंबर मंथ में आपका ये बिलीफ सिस्टम थोड़ा सा डगमगाया हुआ हो, थोड़ा सा प्रेशर बन गया, फैमिली का प्रेशर हो सकता है कि आपके ऊपर आया हो, या कुछ ऐसी बातें आपको सुनने को मिल गई कि आप कुछ कर नहीं रहे, आपसे कुछ हो नहीं रहा, और उसकी वजह से आप ये भूल रहे हैं कि आप कौन हो। तो बेसिकली स्पिरिट आपको ये कह रही है कि no matter what you are worthy.
आप रिस्पेक्ट के, प्यार के, केयर के, एक्नॉलेजमेंट के, रिकग्निशन के, इन सब चीज़ों के हकदार हो। आप फिर चाहे कुछ बड़ा करो चाहे ना करो। ओके, तो DECEMBER मंथ में लियो मेरी जान सुन लो, DECEMBER मंथ में किसी को भी ये हक मत देना, ये पावर मत देना कि वो आपको ये रियलाइज करवाए कि तुम ये करोगे तो तुमको प्यार करूँगा या तुमको रिस्पेक्ट करूँगा, और अगर नहीं करोगे तो नहीं करूँगा। मतलब अगर कोई भी आपको कंडीशंस में conditional love, conditional respect, conditional kindness, conditional support दे, क्या करना है उसको? रिजेक्ट करना है। ये पहला काम है आपका DECEMBER मंथ का, और ये बहुत इंपॉर्टेंट काम है क्योंकि यही डिटर्मिन करेगा आपकी इस इंटरैक्शन को, आप कितनी हार्मनी क्रिएट करते हैं, और ये दूर तक जाएगी। आप इसमें जो लोग देख सकते हैं ये बुजुर्ग हैं, ये लेगेसी की बात करते हैं, ये आपकी ब्लड लाइन की बात कर रहे हैं। ओके, यहाँ पर एक मैसेज ये भी है, रेपिटेशन का मैसेज आया था, मुझे याद है कि रेपिटेशन, अगर यहाँ पर लियो साइन के कुछ लोग अपने घर के कुछ हादसों को याद करके ये सोचते हैं कि उनको जीवन में रिश्ते इसलिए नहीं चाहिए, बच्चे इसलिए नहीं चाहिए, आगे इसलिए नहीं फैमिली चाहिए क्योंकि यही पैटर्न्स उनकी लाइफ में भी रिपीट होंगे, यही डिसईज उनकी लाइफ में भी रिपीट होंगे, उनके, उनकी फैमिली के रिपीट होंगी। Spirit is saying no. Okay, अगर यहाँ पर कुछ लियो साइन के लोग रिलेशनशिप्स को, फ्रेंडशिप्स को, चिल्ड्रंस को, आई डोंट नो, मतलब फैमिली रिलेशनशिप, ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल रिलेशनशिप्स को सिंपली इस वजह से रिजेक्ट कर रहे हैं क्योंकि उनके पास्ट के वूंड्स का डर है उनको कि, कि यही ये चीज़ दोबारा ना रिपीट हो जाए। भाई हमारे माता पिता लड़ते थे तो मैं नहीं चाहता था कि मेरी अगर शादी हो जाए तो फिर मेरा पार्टनर भी मेरे साथ लड़े, इसलिए वजह से मुझे शादी नहीं करनी, मुझे रिलेशनशिप ही नहीं चाहिए, मुझे फ्रेंड्स ही नहीं बनाने क्योंकि मेरे पास्ट में फ्रेंड्स ने बहुत मुझे हर्ट किया, धोखा दिया। पास्ट के वूंड्स को रिपीट होने का अगर आपके ऊपर डर है, स्पिरिट आपको ये तसल्ली दे रहे हैं इस रीडिंग के माध्यम से कि ऐसा कुछ नहीं होगा लियो, और बस आपको विश्वास, ट्रस्ट करने की ज़रूरत है। लेकिन यहाँ भी एक गुगली है, आप तब तक ट्रस्ट नहीं कर पाओगे ना खुद के ऊपर, ना लोगों के ऊपर, ना भगवान के ऊपर, ना यूनिवर्स के ऊपर, ना मदर गाया के ऊपर, ना अपने गाइड्स के ऊपर, जब तक ये जो बिलीफ सिस्टम है, you are worthy, you are worthy, no matter what, you are worthy. Conditional नहीं, अनकंडीशनल लव के हकदार हो तुम।
जब तक आप इसकी घुट्टी नहीं पी लेते हो, अपने दिमाग में इसको उतार नहीं लेते हो ना लियो, तब तक नहीं होगा, ट्रस्ट भी नहीं होगा, सेकंड चांस नहीं दे पाओगे, ये जो डर है ये इससे मुक्त नहीं हो पाओगे। और फिर सामने देख लो क्या है, नया चैप्टर। आप हो इस समय सिक्स ऑफ सोर्ड्स के प्रोसेस में, पॉइंट ए से पॉइंट बी में जा रही है आपकी किच-, कश्ती, तो देख लो फिर उसमें ये भार लेकर जाना है पास्ट का, या फिर ये जो ब्यूटीफुल न्यू बिगिनिंग्स पास्ट की ही ऊर्जा से निकलकर प्रेजेंट में आ रही है, इसको अपने नए, नए चैप्टर में लेकर जाना है। नए चैप्टर में क्या एंटर करना है, बेसिकली स्पिरिट ये कह रहे हैं कि DECEMBER मंथ में वही चूज करो जो तुम अपने आने वाले 12 महीनों में देखना चाहते हो। और आपको क्लू दिया जा रहा है, इसमें एंटर करो that I am worthy, Leo is worthy, no matter what. हम कुछ बड़ा करें ना करें, हम जब बड़ा करते हैं तब भी लियो हैं, जब छोटा कुछ करें तब भी लियो हैं। और ज़रूरी थोड़ी है कि जो पास्ट के पैटर्न्स रहे हैं, पास्ट में बुरे लोग आए तो आने वाले लोग भी बुरे होंगे ना। फियर, यहाँ फियर है, इस फियर को इसमें नहीं ऐड करना। फियर की जगह क्या ऐड करना है, ट्रस्ट को। ओके, ये जो ऊर्जा है ये बेसिकली आप तैयार करोगे DECEMBER मंथ में अपने लिए, और ये फिर आपके आगे आपके यू नो, um, जो आने वाला नया साल है बेसिकली उसको शेप करेगा। डरो नहीं, डरो नहीं, किसी चीज़ से डरो नहीं। ओके, इसको कार्ड को, कार्ड्स को अब हम यहाँ पर उठा लेते हैं और आपके लिए टेरो को लेकर आते हैं। टेरो देखते हैं क्या कहता है लियो साइन के बारे में, और यहाँ पता चलेगा कि basically love life, career, health में क्या चल रहा है। ओके, तो कार्ड शफल करते हैं आपके लिए Leo. Thank you Leo, one more time please, and शून्य। ओके, पहला कार्ड है लियो, फोर ऑफ पेंटिकल्स, तंग दिली, क्वीन ऑफ पेंटिकल्स, आपकी इनर फोर्स, क्वींस में इनर फोर्स होती है और ये एल्कमाइज करती हैं अपनी इनर फोर्स को अपनी आउटसाइड रियलिटी में। ये क्वीन ऑफ पेंटिकल्स है तो ये अर्थ राम के साथ डील करती है। बेसिकली आपका घर बार, करियर, पैसा आपका, यू नो, आपके इर्द गिर्द का एनवायरनमेंट कैसा है, एनर्जी फील्ड आपका। बात करते हैं सारे, कोई बात नहीं, पहले कार्ड्स ले लें। Eight of pentacles, फाइव ऑफ पेंटिकल्स, या ये है वो लैक, ये है वो डर जो आप कह रहे हो कि इसकी वजह से नाज मैं मौका नहीं देता दोबारा, इसकी वजह से मेरे को ट्रस्ट इश्यूज है नाज, इसकी वजह से मेरा मन नहीं करता कि मैं दोबारा दोस्ती करूं, मैं अपने आप को रिलेशनशिप्स के लिए ओपन करूं, मैं कुछ नई बिगनिंग करूं, मैं भगवान से भी कुछ मांगूं, क्योंकि मैंने मांगा था लेकिन मुझे नहीं मिला, तो मैं कैसे, कैसे विश्वास करूं भगवान पर दोबारा। ये वो लैक है और यही आपका चैलेंज है इस मंथ में। इसी को कहना होगा कि हाँ तुम थे, ये ऊर्जा थी, ये पास्ट की है, ये थी, लेकिन ये कहाँ, किस किताब में लिखा है कि यही ऊर्जा रिपीट होगी, कि मेरे साथ ऐसा ही होगा, ये, ये कहाँ से आया बिलीफ सिस्टम? बेसिकली ये सवाल करना है अपने आप से, क्योंकि देखो यहाँ क्या है, क्वीन ऑफ पेंटिकल्स, पेंटिकल्स का सबसे बड़ा कार्ड, किंग और क्वीन, तो ये रिपीट तो नहीं हो रही है ना, रिपीट तो नहीं हो रही है चीज, आपके सामने कार्ड्स निकले हैं। मौका देना, सेकंड चांस देना, लाइफ मुस्कुराना चाहती है और वो चाहती है कि आप दोनों की आंखें चार हों। बेसिकली आपकी और आपकी जो लाइफ है वो आपसे आंखें चार करने में लगी हुई है और आप आंखें चुरा रहे हो, आप कह रहे हो कि नहीं नहीं, ये खेल खेला है मैंने पहले, अब नहीं खेलना मेरे को, मैं हुआ था हर्ट पहले या मैं हुई थी हर्ट पहले, लेकिन लाइफ कह रही है कि वो भी दिन थे, ये भी दिन आएंगे, ट्रस्ट तो करो। We have the Hermit, we have the Death card, yep. We have the Four of Swords, we have the Ten of Pentacles, my God, Page of Swords, final card है the Emperor, yep. Leo, this is you. Bottom of the deck में है द मैजिशियन. मैं फिर से अपनी बात यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ लेकर आना चाहूँगी। Five of Pentacles, Queen of Pentacles, Death card और फिर टेन ऑफ पेंटिकल्स। ये है आपकी inner force. Inner force queens में ना इनर फोर्स होती है। अगेन वो अपने बाहर की रियलिटी से फिर उसको एल्कमाइज करती हैं। ये क्वीन ऑफ पेंटिकल्स है तो ये अर्थ रम से डील कर रही है। क्वीन ऑफ कप्स होती तो वो इमोशनल साइड जो है हमारी उससे डील करती, राइट। ये जो है ना, इसने आपकी इनर फोर्स को भी कहीं ना कहीं हिलाया। लियो, पास्ट में जॉब छुट गई, एकदम से बॉस आपके अगेंस्ट हो गया, आपके साथ काम करने वाले लोग हो सकते हैं आपके अगेंस्ट हो जाएं, एकदम से कोई लोन चढ़ गया, घर में कोई बीमारी आ गई, हुँ? कोई कष्ट आ गया लाइफ में, बहुत चीज़ें होती हैं, राइट। तो जनरल रीडिंग है तो मैं कुछ, कुछ ही चीज़ें बोलूँगी, आप अपने हिसाब से रिलेट करने की कोशिश कीजिएगा। ये कोई भी ऊर्जा पाँच की डिफ़िकल्ट एनर्जी, तकलीफ है इसमें, और इसके चलते ना ट्रस्ट इश्यूज पैदा हो गए आप में। आप अपने आप को हर रूप में देख पाए लेकिन इस रूप में नहीं देख पाए, इसकी वजह से। अगर मैं इस कार्ड को हटा दूं तो ये आता है यहाँ पे, आप कह रहे हो कि हाँ this is, this is my reality Naaz, this is my reality. और ये करंट, ये कभी नहीं बदलती, जैसे ये बिलीफ सिस्टम है यहाँ पे। बट स्पिरिट इज सेइंग कि तुम अपने आप को हर रूप में देख पा, पा रहे हो, इस रूप में क्यों नहीं देख पा रहे? यहाँ पर एक, एक ऐसा एग्जाम्पल भी है कि मतलब वही जो पीछे कैट्स वाला आया था कि जब हम काम कर रहे हैं तो तभी वैल्यू होगी क्या? जो लोग घर में रहते हैं, घर को सजाते हैं, घर की साफ सफाई करते हैं, खाना पकाते हैं, क्या उनकी कोई वैल्यू नहीं? मतलब जो बाहर जाके दस घंटे काम करेगा, आठ घंटे काम करेगा, बस उसकी रिस्पेक्ट है। लेकिन जो घर में है, जो नरिश कर रहा है, जो खाना बना रहा है, जो संजो के रखे हैं सब चीज़ों को, क्या उसकी कोई रिस्पेक्ट नहीं है? तो फिर यही बात होगी ना, वही चीज़ कि मैं कुछ बड़ा तीर मारूंगा ना तभी कुछ मज़ा आएगा लाइफ में। आपको इस बिलीफ सिस्टम से लियो बाहर निकलना होगा, आपको लिटरली इस बिलीफ सिस्टम से बाहर निकलना होगा। आप नहीं कर सकते इसको अफोर्ड। आप नहीं करोगे तो कुदरत करेगी, क्योंकि डेथ कार्ड है यहाँ पर। DECEMBER मंथ में ट्रांसफॉर्मेशन होके रहेगी। खुद से कर लोगे तो फिर थोड़ा सा यू नो ठीक रहोगे। अपने आप से जब चीज़ें होंगी तो थोड़ा सा आपको लग सकता है कि ओ माय गॉश, मेरे से, मेरे हाथ में चीज़ें नहीं, मेरे, मेरे, मेरे हाथ में कंट्रोल नहीं है चीज़ों का, ये महीना कैसे चल रहा है मेरे को पता नहीं चल रहा है नाज। तो अगर DECEMBER मंथ में कंट्रोल महसूस करना है कि मेरे हाथों में है मेरी लाइफ, ओके, तो ये जो सेकंड चांस देने का भय, डर पैदा हो गया, इसके बाहर, इससे बाहर निकलना है। और इससे बाहर निकलने के लिए अपने आप को इस रूप में देखो, दिस इज यू, ये हो आप। और ये ट्रस्ट कर सकती है, ये मौका दे सकती है, ये माफ़ कर सकती है। 78 कार्ड्स होते हैं टैरो में, इकलौता कार्ड है ये जिसको हम अर्थ एंजल बोलते हैं। इस मंथ में अगर अपने लिए कुछ भी कर सकते हो तो खुद को अर्थ एंजल के रूप में देखना शुरू करो। लिटरली खुद को याद दिलाओ कि तुम एक अर्थ एंजल हो। ये, ये डेफिनेशन आपकी, ये आइडेंटिफिकेशन आपकी, आपको इस प्रॉब्लम से, ये जो लैक है, इससे, इसको, इससे ट्रांसेंड होने में आपकी मदद करेगी। और फिर जब ये ट्रांसफॉर्मेशन होगी तो आप कंट्रोल में ही रहोगे। और इस ट्रांसफॉर्मेशन से जो हो रहा है, ओ माय गॉश, हम पहुंच रहे हैं यहाँ पर टेन ऑफ पेंटिकल से, टेन ऑफ पेंटिकल में।
ओके, ये सिर्फ पैसा नहीं है मेरी जान, इसको अमूमन हम पैसे का ऑब्वियसली कार्ड कहते हैं क्योंकि पेंटिकल्स का कार्ड है, लेकिन ये सिर्फ पैसा नहीं है, ये है यिन एंड यांग की यूनियन, पति पत्नी रिलेशनशिप। अगर आप शादी के लिए लेट्स से रेडी भी नहीं हो लेकिन रिलेशनशिप में हो और आपको ब्यूटीफुल रिलेशनशिप चाहिए तो ये है वो। ओके, ये है अपने माता पिता के लिए कुछ कर पाना, उनके लिए कंफर्ट स्पेस रेडी करना जिसमें वो आसानी से खुशी खुशी रह पा रहे हैं। ये है जानवरों के साथ कनेक्ट हो पाना, उनके लिए कुछ कर पाना, अपने से बाहर कुछ सोच पाना, सिर्फ जो हम अपने ऊपर ही सोचते रहते हैं कि मुझे ये मुझे वो, नो, कुछ बड़ा सोच पाना। टेन ऑफ पेंटिकल से कितनी पावर है कि यार मैं अपने लिए भी कुछ करूं और मैं दुनिया में अगर कुछ कष्ट है तो किसी कॉज के लिए भी आवाज़ उठाऊं, किसी कॉज को, कॉज की हीलिंग के लिए यहाँ पर यू नो कोई एक्शन लो, डोनेशंस कर पाना। ये ऊर्जा आपका इंतज़ार कर रही है DECEMBER मंथ में। ओके, लेकिन इस ऊर्जा को कितने लियो वेलकम करते हैं, कितने नहीं कर पाते, वो बेसिकली इस ऊर्जा पर निर्भर करता है। Second chance, please second chance देना सीखो, फॉरगिव करना सीखो अपने आप को। अर्थ एंजल जो है आप हो, अगर आप मेरी रीडिंग देख रहे हो तो आप हो। ये मैसेज अगर आप तक, आपके कानों तक पहुंच रहा है तो आप हो। कितने सारे लियो हैं दुनिया में मेरी जान, कितने लोग देखेंगे इस रीडिंग को, आप मुझे बताओ। तो ये भी सब कुछ डिवाइन प्लान होता है कि किसके फीड में रीडिंग जाएगी, किसको नोटिफिकेशन जाएगा। कभी-कभी लोग सब्सक्राइब करके रखते हैं फिर भी नोटिफिकेशन नहीं जाता, क्यों? क्योंकि डिवाइन प्लान है, वो वीडियो पहुंचनी नहीं है उन तक। आप तक पहुंची है तो रीज़न है ना कोई। एक आइडेंटिटी शिफ्ट बहुत इंपॉर्टेंट है DECEMBER में। अगर आप चाहते हो कि चीज़ें कंट्रोल में भी रहें, चीज़ें आपके, आपके हित में काम करें, बरकत आए, यूनियन आए, रिलेशनशिप हीलिंग आए, आप अपने मम्मा पापा के लिए कुछ कर सको, आप फर बेबीज़ के लिए कुछ कर सको, आप अपनी आत्मा के लिए कुछ कर सको। फोर ऑफ सोर्ड्स, आपको हीलिंग चाहिए, लेकिन ये थॉट को जब तक, ये जो ऊर्जा है जिसको जब तक लेट गो नहीं करोगे, हीलिंग नहीं हो पाएगी। फोर ऑफ पेंटिकल्स को नहीं रिप्लेस कर पाओगे फोर ऑफ सोर्ड्स के साथ। ये डेथ की लगेगी ऊर्जा आपको, ट्रांसफॉर्मेशन लगेगी आपको। सो फोर ऑफ सोर्ड्स, अपने ऊपर उपकार करना, थोड़ा सा खाली करना खुद को नेगेटिव थॉट्स से, हर्टफुल थॉट्स से, हर्टफुल फीलिंग से खाली करना खुद को। उफ, टू मच।
और एक क्लैरिटी आने देना। ये जब तक क्लैरिटी नहीं आएगी ना, तब तक यहाँ पर ये जो कुछ बड़ा तीर मारना है ना, वो नहीं हो पाएगा। ये बेसिकली है वो छोटी बिल्ली जो हमने पीछे देखी थी ना, मैं कार्ड दिखाती हूँ आपको, रुक जाओ। ये, ये वाला पता है क्या है? ये है ये वाली एनर्जी, और ये क्या है? ये ये है। दोनों हैं आपके लिए, दोनों तुम ही हो और दोनों लगेंगे। ये बेसिकली ट्रांसफॉर्मेशन है, ये है एक्सेप्टेंस कि यस, कभी-कभी मैं इस रूप में होता हूँ या होती हूँ और कभी-कभी इस रूप में होते हैं। लेकिन अगर इस रूप में जाना है तो पहले इस रूप को एक्सेप्ट करना होगा, वैल्यू समझनी होगी दोनों कार्ड्स की। ये भी कार्ड की अपनी वैल्यू है, इस कार्ड की अपनी वैल्यू है। द सेम वे जब आप अपनी लाइफ में क्वीन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी में होते हो, ट्रस्ट कर पाते हो, नरिश कर पाते हो, बस घर का ख्याल रख रहे हो, रिलेशनशिप्स का ख्याल रख रहे हो, तो वो वर्जन भी आपका बहुत स्ट्रांग है। और जब आप इसको एक्सेप्ट करोगे, स्पिरिट इज सेइंग कि ये तो होगा ही होगा, ये है कोई बड़ा तीर मारना, कुछ बड़ा करना, ओके? और ये 2024 की भी मेन हाईलाइट हो सकती है आपकी। हालांकि अभी मैं रीडिंग करूंगी 2024 की, अभी मैंने, अम, अभी मैं बैठी नहीं उन रीडिंग्स को करने को, अभी थोड़ा टाइम लूँगी मैं, अच्छे से डिटेल में करेंगे 2024 की सभी साइंस की रीडिंग, तो उसके लिए भी बने रहे। लेकिन आई थिंक ये, ये है बेसिकली आपका सबसे बड़ा ड्रीम 2024 का, क्योंकि आपकी रीडिंग में आई थी 2024 की एनर्जी, किसी और की रीडिंग में नहीं आई, आपके लिए आया है ये कार्ड, किसी और के लिए नहीं आया। ओके, दिस इज यू। तो 2024 में कोई बड़ा तीर मारना है मेरी जान, तो दिसंबर मंथ में बस एक चीज़ ये कर लो, ओके, इस, इसको एक्सेप्ट कर लो। ये एक्सेप्टेंस ही ट्रांसफॉर्मेशन है। ये ट्रांसफॉर्मेशन से ये जो लैक है, ये जो तंग दिली है आपकी, इसको आप रिप्लेस कर पाओगे मन के शांति के साथ, और फिर अबंडेंस के दरवाजे खुलेंगे, क्लैरिटी आएगी। ये जो बड़ा कुछ करना है ना, इसको लेकर भी क्लैरिटी मिलेगी दिसंबर के मंथ में। बड़ा करना तो है, लेकिन क्या, कैसे, कब, कहाँ, डिटेल्स ऐड अगर करनी है अपनी स्टोरी लाइन में, ये बड़ा तीर जो आपने मारना है, इसको करके क्या करोगे, इसकी सारी क्लैरिटी, सारे डाउनलोड दिसंबर मंथ में आपको मिलेंगे। लेकिन ये step by step by step process है। आपके कॉन्शियस और सबकॉन्शियस माइंड की भी देख लो यहाँ पर बात। सबकॉन्शियस में है मेहनत और सिक्योरिटी। इसमें पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर दोनों की एनर्जीज होती हैं एट ऑफ पेंटिकल्स में, अगर टेरो की समझ हो आपको।
ये है एक ऐसी सिक्योरिटी, एक ऐसी स्टेबिलिटी, एक ऐसी कि हाँ you know मेरी बरकत नहीं कभी ख़त्म होगी, मेरा काम नहीं कभी ख़त्म होगा। मैंने, मेरे पास पास में भी काम था, काम माने कि पास में भी पैसा था, प्रेजेंट में भी है, फ्यूचर में भी रहेगा। मेरी बरकत बस बढ़ेगी ही बढ़ेगी ही बढ़ेगी। ये आपका सबकॉन्शियस है जिसके साथ अलाइनमेंट में, इस थॉट के साथ वो अलाइनमेंट में आ रहा है, बरकत के साथ। शब्द है बरकत। यह है आठ नंबर। कॉन्शियस माइंड में है आपके द हर्मिट कार्ड जो कि है नौ नंबर। प्रोग्रेशन। ये समय है अपने सबकॉन्शियस की ताकत पर भी विश्वास दिखाने का, इस चीज़ पर ध्यान देने का या विश्वास दिखाने का कि मैं अपनी रियलिटी खुद क्रिएट कर सकता हूँ अपने थॉट्स की पावर से। मेरे थॉट्स में शक्ति है, मेरे थॉट्स में एक ताकत है और मैं उससे अपनी कहानी लिख सकता हूँ। लेकिन इस सच को आपको स्वीकारना होगा। ये एक इनलाइटेंड एनर्जी है। ये इसलिए नहीं कि नाज ने बोल दिया, किसी और टैरो रीडर ने बोल दिया रीडिंग में, इसलिए हम बिलीव कर रहे हैं ना। ये है सेल्फ रियलाइजेशन कि मैं अपने से जब वो टिंग होगी ना तब है। और ये है आपके लिए, ये आपके कॉन्शियस थॉट्स आपको स्पेस दे रहे हैं सेल्फ रियलाइजेशन की, that you are powerful, you are, you are मेरी जान, यू आर. आपकी प्रॉब्लम बस यही है कि जब मैं कुछ बड़ा करता हूँ बस मैं तभी ताकतवर हूँ। नो, आप मैस्कुलिन में हो तब भी ताकतवर हो, जब आप अपनी फेमिनिटी में हो, फेमिन, फेमिनिन एनर्जी में हो तब भी तुम पावरफुल हो। ये है सेल्फ रियलाइजेशन। इसी से होगी प्रोग्रेस। आठ से नौ में जाओगे, नौ से फिर दस में पहुंचोगे। मैनिफेस्टेशंस काम करने आप चाहते हो आपके लिए काम करें, do this, do this. Rest is good, rest is important, उसकी अपनी एक सिग्निफिकेंस है, मूवमेंट की अपनी एक सिग्निफिकेंस है। मैनिफेस्टेशंस भी आपके लिए काम करना चाहती हैं। ये back of the deck energy है, बिहाइंड द सीन की एनर्जी। चीज़ें काम करना चाहती हैं भाई आपके लिए। कोई ऊर्जा आपके अगेंस्ट नहीं है लियो, कोई स्पिरिट गाइड आपके अगेंस्ट नहीं है, कुदरत आपके अगेंस्ट नहीं है। इन सारे थॉट से बाहर आ जाओ। बैलेंस, बैलेंस। फेमिनिन एनर्जी भी उतनी ही ताकतवर है जितनी मैस्कुलिन है। और कभी-कभी अगर आप अपनी फेमिनिन एनर्जी में हो तो खुद को सेबोटाज मत करो कि ओ माय गॉश ये चीज़ तो मुझे शोभा नहीं देती, मैं तो कुछ बड़ा करने को ही बना हूँ। ठीक है, कर लेना। कुछ अगर छोटा कर रहे हो तो क्या वो छोटी बात है?
सिंपल चीज़ों में अगर आप कुछ ढूंढ पा रहे हो, क्या वो छोटी बात है? मुझे तो नहीं लगता। बेसिकली एक शेकअप है आपके बिलीफ सिस्टम में, और उसी से ही करियर की ब्लेसिंग, करियर का पोर्टल, नई अपॉर्चुनिटी, नई जॉब, नया बिजनेस लॉन्च हो सकता है यहाँ पे। पावर डायनामिक चेंज हो सकते हैं आपके। कोई आपके ऊपर रोब जमाता है, वो ऊर्जा चली जाएगी क्योंकि आप खुद रोब में आ रहे हो, खुद आपकी पकड़ आ रही है। हिले रहते हो बस ऐसे ही, बात बात पे रोना आने लगता है, सैड गाना सुना नहीं कि आंखों में पानी आ गया, रोने लग गए और कह रहे हो कि यार इतनी सेंसिटिव क्यों हो रहा हूँ मैं। फिर फुल मून को दोष देते हो, न्यू मून को दोष देते हो। फुल मून और न्यू मून को तो हम इतनी जल्दी दोष देते हैं ना, ओ you know what, full moon है इस वजह से मेरे इमोशंस ऐसे। हो सकता है कोई आपका ट्रॉमा हो, हो सकता है आपका कोई पैटर्न हो, क्या मून को, मून के ऊपर सारा डाल दिया। अगर उमूमन हिले रहते हो तो हीलिंग है भाई आपके लिए, लेकिन क्या आप ये करने के लिए रेडी हो, ये बैलेंस क्रिएट करने को रेडी हो? The answer is yes, you are ready, you are ready Leo, you are ready. मैं फाइनल कुछ मैसेजेस लूंगी, ओके, और फिर रीडिंग को यहाँ पर एंड करेंगे। Arcturian light codes, evolutionary downloads, recalling power, future thinking. My God, recalling power. Hmm. इसने निचोड़ा है आपको, फाइव ऑफ पेंटिकल्स ने ना, कहीं ना कहीं लियो आपको, ओ, ओ, आई थिंक ये कार्ड भी है आपके लिए। Um, Anunnaki light codes, energetic shift, new information, end of a cycle. मैंने बोला आपको ये होकर रहेगा, ओके, डेथ ट्रांसफॉर्मेशन इस मंथ में होकर रहेगी। अगर आप चाहते हो कि इस एनर्जी में आप अपना कंट्रोल ना खोएं और आपको लगे कि हाँ मेरे हाथ में ही है मेरी लाइफ, तो यस, थोड़ा सा ओपन रखना अपने आप को, एम्ब्रेस करना इसे, सेकेंड चांस को। मैं, अ, बोल रही थी कि फाइव ऑफ पेंटिकल्स ने निचोड़ा है आपको कहीं ना कहीं पास्ट में, थोड़ा ज़्यादा दिल पे ले गए आप किसी बात को, किसी एक्सपीरियंस को, किसी तकलीफ़ को, किसी थोड़ा ज़्यादा असर हो गया आपके, आपके माइंड के ऊपर। एंड आई थिंक इसने निचोड़ा है आपको बहुत, बट हो गया, हो गया। DECEMBER मंथ में ये चीज़ चेंज होना चाहती है क्योंकि आपको पहुंचना है यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर। और ये तो आपके 2024 की एनर्जी है।
मुझे लगता है कि आपकी रीडिंग में ये कार्ड आएगा। जब मैं 2024 की रीडिंग करूँगी ना, आप देखना और फिर मुझे बताना कि आया, क्योंकि हो सकता है मैं भूल जाऊँ, इस बात को ही भूल जाऊँ मैं <laughs> क्योंकि इतनी सारी रीडिंग्स होती हैं तो कभी-कभी नहीं याद रहता। लेकिन मुझे लगता है कि द एम्परर कार्ड जो है लियो की रीडिंग में आएगा, जो 2024 की मैं रीडिंग करूँगी। But let's see. Express your creativity. Thank you angels for helping me to express my inner creator. जैसे मुझे इस, इसका मुंह जो है, इसका माउथ, इसकी तरफ मेरा ध्यान जा रहा है, जैसे उसका मुंह खुला है अभी, राइट? और जैसे कोई कह रहा है कि हाँ, बोल के लब आज़ाद है तेरे, बोल ज़ुबान अब तक है तेरी। इस कार्ड की ऊर्जा ने कहीं ना कहीं आपको पास में ये रियलाइज़ ये रियलाइज़ भी करवाया होगा कि आपको बोलना नहीं चाहिए, आपको ज़्यादा बोलते हो तो फिर काम ख़राब हो जाता है, आपके लोग, आपकी बात लोगों को चुभ जाती है। और ये पैटर्न इतनी बारी आया होगा कि एक वक्त पर आपने कहा होगा कि you know what, अब मैं बोलूँगा ही नहीं, मैं चुप ही ठीक हूँ, मैं, मुझे बोलना ही नहीं है। लेकिन ये स्ट्रेच होगी जान, मेरी, मेरी जान, ये जो ऊर्जा है ना, ये थोड़ी स्ट्रेच हो गई और यही एनर्जी में शिफ्ट है। एक्सप्रेस योर क्रिएटिविटी। आप, आप हो, मैं कैसे मतलब बार-बार इस मैसेज को रिपीट करके आपके कानों तक पहुंचाऊं लियो, नहीं है कोई आपके ऊपर कर्ज, ओके? आप बोल सकते हो, जो ट्रिगर हो रहा है उसको होने दो। दूसरों के पीछे अपना, अपना, अपने आप को क्यों घोट लिया आपने अपने गले को? Express yourself, express your creativity. End of a cycle is approaching. December month में ये आ रहा है, ये हो रही है एनर्जी आपके लिए, ये एंड हो रही है डिफिकल्टी, और आप रिकॉल कर रहे हो अपनी पावर को। इसको 2024 इज, मुझे ऐसा लगता है कि ये, ये जो 2024 है ये आपका साल है। अगर आप मंथ टू, अ, हर मंथ की रीडिंग को भी फॉलो करोगे, I think वो भी आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगी। मैं ऑब्वियसली करूँगी आगे भी रीडिंग्स को, तो, अ, उसको भी आप फॉलो करना, ओके? चलो यहाँ पर एंड करते हैं आपकी रीडिंग को। होपफुली आपको इससे गाइडेंस मिली होगी लियो। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपनों के साथ शेयर कीजिएगा, Personal reading के लिए वेबसाइट पर जाइएगा और नेक्स्ट रीडिंग तक मेरा वेट कीजिएगा। Okay, take care, bye.